हेलो नमस्कार दोस्तों तो फिर से आपका स्वागत है एक बार Sharda Haritas ki Rasoi में। तो आपने देखा कि कल मैंने आ, हरी चटनी बनाई थी और अब मैं बना रही हूँ उन्हीं हरे चनों की सब्जी। तो हाँ जी दोस्तों, आप Hare channe की चटनी भी बना सकते हैं, उसकी सब्जी भी बना सकते हैं, उसे एज अ सैलड भी खा सकते हैं। तो अभी देखो मैंने प्रिपरेशन की है कि मैं क्या-क्या ले रही हूँ। यहाँ पे मैंने हरे चने ले लिए हैं। आ, ये आप मार्केट से ख़रीद सकते हो। इसका कवर उतरे हुए भी आते हैं या छिले हुए भी आते हैं और आप उन्हें घर ला के छील भी सकते हो। इसके साथ साथ मैंने लिए हैं दो आलू। आलू मैंने मीडियम साइज़ के लिए हैं। साथ में मैं इसके पेस्ट बनाने के लिए और ले रही हूँ आ, कुछ मसाले। मसालों में मेरे आ जाता है लहसुन। तो आप देख सकते हो कि मैंने ये छोले अच्छे से, चने जो हैं ये हरे चने अच्छे से साफ़ कर लिए हैं, इनको धो भी लिया है और मैंने ये साइड में रख दिए हैं। अब साथ ही साथ मैंने और चीज़ें ली हैं जिसमें मेरा आता है लहसुन। तो मैंने ये थोड़ा तीखा रखने के लिए लहसुन और अदरक रखा है, मसाला थोड़ा तीखा रहे। और एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है मैंने। और आप तीन से चार टमाटर ले सकते हैं, मीडियम मीडियम और छोटे आकार के जो आ, आते हैं आपके टमाटर, वो आप ले सकते हैं। तो ये सब्जी बनाने के लिए हमें इन इन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। हरी सब्जियां हमें हमेशा खानी चाहिए, सेहत के लिए अच्छी होती है। तो मैं हमेशा ट्राई करती हूँ कि मेरे घर में हरी सब्जियां बनती रहें। साथ के साथ अब मैं दिखाती हूँ कि आपको कैसे मैंने कौन से मसाले लिए हैं इसमें और क्या-क्या मैं सामान और यूज़ करने जा रही हूँ। तो वो जो प्याज था वो मैंने अच्छे से काट लिया है, टमाटर को काट लिया है, आलू को मैंने पील ऑफ करके छोटा-छोटा बारीक काट लिया है। अब साथ ही साथ मेरा जो लहसुन अदरक का जो पेस्ट था वो भी मैंने आ, पीस लिया है। ये है मेरे मसाले। मसालों में मैं यूज़ करने वाली हूँ सेंधिया नमक, रॉक सॉल्ट जिसको कहते हैं, गरम मसाला, और आप यूज़ करेंगे हरा धनिया, मिर्च। अब है मैंने एक कुकर लिया है, कुकर में मैंने ऑयल डाला है, नॉर्मल थोड़ा ऑयल, ज़्यादा ऑयल नहीं यूज़ करना चाहिए हमें, हानिकारक होता है। मैंने शुद्ध देश देसी सरसों का तेल लिया है। सब्जियां हमेशा आपको सरसों के तेल में या फिर ऑलिव ऑयल में या कोकोनट ऑयल में ही बनानी चाहिए। अब मैंने एक चम्मच जीरा डाला है और मैं इसको भुनने तक रखूँगी। तो मेरा जब जीरे का जो रंग है वो हल्का ब्राउन कलर का आ जाएगा तब तक मैं इसको भूनूँगी। आप देख सकते हो कि जो ऑयल है, जो सरसों का तेल मैंने डाला है वो थोड़ा उबल चुका है, गर्म हो चुका है और जो ये है धनिया है वो और जो जीरा है वो भुन चुका था तो मैंने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। अब ये पेस्ट आपने हल्का ब्राउन होने तक भुनना है। आप देख सकते हो कि आप इसको धीरे धीरे चलाओगे ताकि नीचे लगे भी ना। अब आपने डालना है प्याज। प्याज मैं हमेशा ट्राई करती हूँ बारीक बारीक काटा हुआ प्याज यूज़ करें आप। आप इसको ग्राइंड किया हुआ, जो मोटा ग्राइंड करा हुआ प्याज होता है वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो अच्छे से इसको मिला लीजिए। जब तक प्याज आपका गोल्डन ब्राउन हो जाता है, उसके बाद आपने डालनी है टमाटर। टमाटर की प्यूरी भी यूज़ कर सकते हैं, वो आपको ज़्यादा मात्रा में यूज़ करनी होगी। आप कटे हुए टमाटर यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे कटे हुए टमाटर यूज़ कर रहे हैं। इसको अच्छे से मिला लीजिए और ताकि नीचे लगे भी ना, अच्छे से इसको पकने दीजिए। जब तक ये अच्छे से पकेगा तब तक के लिए इसको छोड़ दीजिए, बीच बीच में चलाते रहें। मैंने काट के जो मेरी हरी मिर्चें थी वो मैंने रख दी हैं और जो मैंने मसाले तैयार किए थे वो मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं। अब आप देख सकते हैं कि आप इन मसालों को अच्छे से भुन लीजिए, इनको अच्छे से भुनने का टाइम दीजिए और इसको बीच बीच में चलाते रहें ताकि नीचे लगे ना, जल ना जाए। मसालों का ढंग अच्छे से ढंग से भुनना बहुत ज़रूरी है। आप खुशबू से बता सकते हो कि मसाले ढंग से पक चुके हैं या नहीं। अच्छे से आपने इनको मिला लेना, आप देख सकते हो कड़छी की सहायता से आप इसको थोड़ा थोड़ा दबा सकते हैं, जिससे क्या होगा, इससे ये होगा ये जो पेस्ट है ये गाढ़ा हो जाएगा, ये अच्छे से मिल जाएगा। आप देख सकते हो कि कितना अच्छा कलर, कितना प्यारा कलर आया है सब्जी का। सब्जी के मसाले से आप उसके कलर से बता सकते हो कि सब्जी कैसे बनने वाली है। अब आपने क्या करना है, अब आपने अब आपने अगला काम करना है, इसके अंदर जो आपने और कटे हुए जो आलू थे वो आपने डाल देने हैं। कटे हुए आलू डालने के बाद इसको अच्छे से मिला लीजिए। अच्छे से मिला लेने के बाद अब आपने डालने हैं जो Hare channe. Hare channe जो मैंने आपको दिखाए हुए थे कि जो हमने डालने हैं, ये मैंने डाल दिए हैं और इसको अच्छे से आप मिला दीजिए। इस पेस्ट के अंदर आप अच्छे से मिला दोगे। हाँ जी, देखिए कैसे मिलाना है। अच्छे से कड़छी की सहायता से आप इसको बना सकते हैं। आप देखिए कितना थिक थिक सब्जी दिख रही है। अब इस थिकनेस, नो डाउट ये सब्जी बहुत थिक है। अब इसमें आपको थोड़ा सा पानी की मात्रा मिलानी पड़ेगी। अब ये पानी की मात्रा इसलिए हम मिलाते हैं क्योंकि अभी इसमें आपने सीटी लगवानी है, थोड़ी ग्रेवी, तो आपने पानी मिला दिया। आप एक से डेढ़ कटोरी पानी डाल सकते हैं। और क्या करना होगा आपको, अच्छे से मिला के पानी, ये गाढ़ी तरी की सब्जी बनेगी आपकी। और आपको इसको देख सकते हैं कि मैंने कैसे पानी मिला दिया है और इसको मैं बीच बीच में चला रही हूँ। हाँ जी, ऐसे आपकी सब्ज़ी ये तैयार हो जाएगी। अब आपने क्या करना है, इसमें जो कुकर का ढक्कन हम लगा देंगे और इसको दो से तीन सीटी आने का हम वेट करेंगे। अच्छे से आप इसको सील कर दीजिए, अच्छे से ढक्कन को बंद कर दीजिए और साथ के साथ अब मैंने धनिया भी काट लिया, जैसे कि मेरी सब्ज़ी बनेगी, पूरी होगी सब्ज़ी और मैं उसके अंदर ये धनिया डाल दूँगी। कलर भी अच्छा लेकर आएगा, सुगंध भी बहुत अच्छी लेकर आएगा। सब्ज़ी बन चुकी है, सीटियाँ आ चुकी है और अब आपको कुकर खोल के दिखाऊँगी कि कितनी थिक सब्ज़ी ये बनी है। अब आपने क्या करना है, इसमें धनिए को भी ऐड करना है। मैं कड़छी की सहायता से जो आलू है उसको ऐसे पीस रही हूँ ताकि और थिक ग्रेवी वाली सब्ज़ी बन जाए। अब हरा धनिया ऊपर से डाल के आप इसको अच्छे से मिला लीजिए। गाइस, मेरी वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि आपकी इन, इन्हीं लाइक, शेयर, सब्सक्राइब से ही मुझे होता है कि मैं और वीडियोस बनाऊँ। तो देख सकते हैं कि मेरी सब्ज़ी के अंदर से कितनी अच्छी आप खुशबू तो नहीं सूंघ पाएँगे ज़रूर, बट मैं बता सकती हूँ कि बहुत टेस्टी बनी है और साथ ही साथ मैंने ये चटनी भी बनाई थी। तो ये रहा presentation. Thank you guys, thank you so much, bye bye.